Welcome dear student to the online classes of SardarVallabhbhaiPatel EnglishMedium School Yawal. Myself Suvarna Patil. Today we are going to learn standard third subject English golden grammar. तो आज हम लोग English golden grammar का Lesson no. 28 learn करेंगे, जो कि उसका नाम है Questions And Answers. देखो बच्चों, यहाँ पे बहुत इजी, ये जो लेसन है बहुत इजी है। ओके, यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको नीचे आंसर दिए गए हैं और ऊपर के बॉक्स में क्वेश्चंस दिए गए हैं और नीचे आंसर। तो हमें क्या करना है, जो क्वेश्चन है वह, जो सही क्वेश्चन है वह चुनकर आंसर के बॉक्स में राइट डाउन करना है और क्वेश्चन मार्क भी हमें लगाना है। देखो अभी यहाँ पे हमें Jack is talking to the carpenter, यहाँ पे जो पिक्चर दिया है, यहाँ पे जो क्रिया चल रही है उसके माध्यम से हम लोग गेस लगा सकते हैं कि वो जो जैक है वह क्या कर रहा है, टॉकिंग कर रहा है, किसके साथ, कारपेंटर के साथ। तो इससे रिलेटेड क्वेश्चन यहाँ पे क्या होगा यह हम लोग गेस कर सकते हैं। What is, who is, what is Tom doing. देखो जैक का यहाँ पे प्रोनाउंसिएशन हमें दिया है, इसीलिए हम क्या करेंगे, सब क्वेश्चन में जो सेंटेंस दिए हैं, जो क्वेश्चंस दिए हैं वह हम अच्छे से रीड करेंगे। तो अभी मुझे बताओ जैक का जो क्वेश्चन है वह हमें, हम देखेंगे तो हमें दिखाई देगा। तो 4 नंबर पे वह क्वेश्चन दिया गया है तो हमें वह राइट डाउन करना है। उसके बाद सेकेंड में हमें क्वेश्चन सिलेक्ट करना है, हमें ऑलरेडी आंसर यहाँ पे दिया गया है। Tom is reading a book, यानी कि इसका जो आंसर यहाँ पे दिया है कि टॉम जो है वह बुक को रीड कर रहा है। तो यहाँ पे क्वेश्चन क्या होगा कि टॉम क्या कर रहा है, क्योंकि आंसर क्या है कि Tom is reading a book, इसीलिए क्वेश्चन हमें सर्च करना है। तो देखो what is Tom doing, यानी कि टॉम क्या कर रहा है, Tom is reading a book. उसके बाद थर्ड में हमें आंसर दिया है, क्या है, the teacher gave the prize to Mini. देखो यहाँ पे हमें क्या दिया गया है, मिनी प्राइज दिए, दे, प्राइज देने की जो क्रिया है यह हमें दिखाई दे रही है। तो हमें क्या सिलेक्ट करना है, सही क्वेश्चन। तो who gave the prize to Mini, यानी कि जो मिनी नाम की लड़की है वह उसे प्राइज कौन देता है? तो टीचर, यानी कि क्वेश्चन हमें सर्च करना है और वह क्वेश्चन है who gave the prize to Mini, यानी कि ये जो लेसन है यह बहुत इजी है। हमें क्या करना है, जो सही क्वेश्चन है वह क्वेश्चन मार्क लगा लगाकर उसे आंसर जैसा दिया है उस आंसर पे अनुसारित हमें क्वेश्चन राइट डाउन करना है। Okay, thank you dear student, like and subscribe our channel.